नमस्कार, आपके कार्यक्रम Seedha Samwad में आपका स्वागत है। मैं हूं Sudhanshu Ranjan और आज हमारे ये सौभाग्य है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति R M Lodha हमारे साथ हैं, इस सप्ताह के मेहमान हैं। बहुत स्वागत आपका लोढ़ा साहब।
धन्यवाद।
अवकाश ग्रहण कर रहे हैं और हमारी ओर से बधाई कि बिल्कुल निष्कलंक और बेदाग जीवन आपका रहा। ये मतलब भारत की न्यायपालिका के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि भ्रष्टाचार जिस तरह से हर जगह है और जिस तरह से आरोप लगते हैं सही या गलत, उसमें कोई बेदाग निकल जाए ये भी बहुत बड़ी बात है। आपने एक बहुत अच्छा वक्तव्य दिया अपने अवकाश ग्रहण के ठीक पहले अंतिम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि किसी भी जज को रिटायरमेंट के बाद कोई पद नहीं लेना चाहिए, चाहे संवैधानिक हो सरकारी हो। ये लोग मानते हैं कि बहुत बड़ा कारण है भ्रष्टाचार का या जो आरोप लगते हैं। बल्कि अरुण जेटली तो अक्सर कहा करते हैं कि pre retirement judgments are influenced by post retirement jobs. आपने ये भी कहा कि कम से कम दो साल का जो है की अवधि होनी चाहिए कि उसमें कम से कम नहीं ले। आपके जो पूर्ववर्ती थे जस्टिस सदाशिवम, वो गवर्नर बने, उसमें काफ़ी टिप्पणियाँ की गई, काफ़ी लेख आए। इसमें न्यायपालिका की ओर से सक्रिय पहल होती तो ज़्यादा अच्छा होता है, कोई न्यायिक आदेश आ जाता तो ज़्यादा अच्छा होता। आप क्या मानते हैं?
नहीं, देखिए, न्यायिक आदेश तो नहीं आ सकता और मैं व्यक्ति विशेष की बात नहीं करूँगा, लेकिन स्वतंत्र न्यायपालिका के लिए अगर ये पहलू सब ध्यान में रखें तो बहुत अच्छा होता है। और मैं जेटली साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि ये तो नहीं कि pre retirement judgement post retirement benefit से इन्फ्लुएंस होते हैं, लेकिन इस बात से कि रिटायरमेंट के बाद कुछ आ, कार्य नहीं लेना चाहिए जो सरकार से संबंधित हो।
नहीं, ये इस पर बहस हो सकती है कि न्यायपालिका के पास वो अधिकार है कि नहीं इस तरह के निर्देश देने का, लेकिन मैं कुछ उदाहरण आपको देता हूँ। एक तो पहले सुप्रीम कोर्ट पर टेक्नोक्रेटिक कोर्ट के रूप में जाना जाता था। उन्नीस सौ पचहत्तर में तो हैबियस कॉर्पस में ये स्थिति हो गई जिसकी आज तक चर्चा होती है कि सुप्रीम कोर्ट पूरी तरह से आत्मसमर्पण कर गया कि नहीं, चूँकि एक आदेश के तहत जीवन का अधिकार खत्म किया गया है तो हम उसको कुछ नहीं कर सकते हैं, आर्टिकल इक्कीस। और वही जस्टिस भगवती जो वहाँ कहते हैं कि नहीं कानून था, वो अठहत्तर में कहते हैं कि नहीं, procedure established by law should be fair, reasonable and just, Maneka Gandhi case में। और उन्नीस सौ तिरानवे में सेकंड जजेस केस में अधिकार ही जजों की नियुक्ति का सुप्रीम कोर्ट अपने हाथ में ले लेता है। तो सुप्रीम कोर्ट के पास तो इतना, इतनी शक्तियां हैं कि आप कोई भी निर्देश दे सकते हैं। और न्यायपालिका की स्वायत्तता चूंकि मौलिक संरचना का एक तत्व माना गया है उसको, तो इस तरह का निर्देश
आ, नहीं, ऐसा कोई नहीं है। देखिए, संविधान में चाहे न्यायपालिका हो, चाहे कार्यपालिका हो, चाहे लेजिस्लेचर हो, संविधान की परिसीमा में ही कार्य करना होता है। ऐसा नहीं कि न्यायपालिका कुछ भी आदेश किसी समय जैसा भी चाहे वैसा दे सकती है, यह नहीं है। बिल्कुल अपने पैरामीटर्स में रह के संवैधानिक दायित्वता को ध्यान रखकर ही आदेश दिए जाते हैं।
ये तो खैर बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये माना गया कि सत्ता का विभाजन जो है, सेपरेशन ऑफ पावर, वो भी मौलिक ढांचे का ही एक अंग है।
एक है, बिल्कुल है।
हम्म।
और ये भारतीय संविधान की सबसे बड़ी खूबसूरती है कि जैसे अमेरिका में तो सेपरेशन ऑफ पावर्स डिफाइन कर दी हैं कि ये लेजिस्लेचर पावर है, ये एग्जीक्यूटिव की पावर है, ये न्यायपालिका की पावर है।
जी।
अपने यहाँ इसको परिभाषित नहीं करते हुए भी ऐसे उसमें नॉर्म्स बनाए गए हैं कि न्यायपालिका समझती है कि हमको किस दायरे में रहना है, कार्यपालिका समझती है हमें किस दायरे में रहना है, और लेजिस्लेचर समझती है हमें किस दायरे में रहता है।
ये आपके आप बिल्कुल सही आपने कहा कि अमेरिका में तो परिभाषित है, मॉन्टेस्क्यू का बिल्कुल सूत्र उन्होंने अपना लिया, लेकिन अपने यहाँ तो ऐसा है भी नहीं, जैसे कि विधायिका और कार्यपालिका के बीच तो बहुत स्पष्ट विभाजन है भी नहीं, आखिर मंत्री तो बनते ही हैं।
बिल्कुल।
और अब तो वो भी है कि prevention of disqualification from office of profit जो है एक्ट बन गया है, जितने पदों को चाहें आप उससे निकाल देते हैं, तो वो वो जो स्ट्रिक्ट सेपरेशन नहीं है यहाँ पे। लेकिन एक आरोप न्यायपालिका पे लगता रहा है कि न्यायपालिका अपने दायरे से बाहर जाकर के भी कई बार निर्देश देती है, चाहे वो जनहित में हो, आर्टिकल 142 के कंप्लीट जस्टिस के तहत हो, या जो भी हो, एक आरोप लगता रहा है।
नहीं, ये भी गलत है। देखिए, मोटा मोटी तौर पे कोई देखता है, जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूँ, अभी कश्मीर में जो डिज़ास्टर हुआ,
जी।
अब relief operation, rescue operation, rehabilitation operation, आप किसी से बात करेंगे तो कहेगा भाई ये तो कार्यपालिका का काम है, इसमें न्यायपालिका का क्या हाथ है।
जी।
लेकिन अगर कोई न्यायपालिका के सामने आकर ये कहता है मुझे पानी नहीं मिल रहा है, पीने का पानी नहीं मेरे पास, मेरे पास कोई शेल्टर नहीं, मेरे पास रहने के लिए जगह नहीं, जहां मौलिक अधिकार का हनन होता हो और कोर्ट देखती है कि भाई देखो इसको रहने के लिए जगह नहीं मिल रही है, नेचुरल डिजास्टर्स, इसके पास ड्रिंकिंग वाटर नहीं है, फूड नहीं है, मेडिसिन्स अवेलेबल नहीं है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को प्रोटेक्ट करना अगर पहला काम है तो वो न्यायपालिका का है। अब कोई नहीं, कोई अगर ऊपरी तौर पे देखेगा, कहे क्या कहेगा कि कार्यपालिका का काम न्यायपालिका करती है, लेकिन आप गहराई में जाएंगे तो देखेंगे कि न्यायपालिका किसी व्यक्ति या सोसाइटी या ग्रुप का मौलिक अधिकार हनन होने के कारण ही अपना हस्तक्षेप कर रही है।
तो ये बात तो सही है, न्यायपालिका को आखिर न्यायिक समीक्षा का अधिकार तो दिया ही गया है, वो तो कॉमन लॉ से हमारे पास आया है, तो उसमें कोई विवाद नहीं है। लेकिन हाँ, कई बार वही क्षेत्राधिकार की बात होती है, जुरिस्डिक्शन की बात, तो ये ये बड़ा मुश्किल है परिभाषित करना कि
देखिए, बड़ा मुश्किल है। जैसे आपने देखा ना अभी, अब मैं आपको उदाहरण के तौर पे दूं, ये वो लद्दाख पे भारत और चीन के बीच में जो छोटी-मोटी बात हो रही है घुसपैठ वगैरह की, तो दोनों देशों का और चाइना का तो ख़ास तौर से ये कहना है कि चूंकि कोई डिमार्केटेड लाइन नहीं है उसकी वजह से थोड़ी बहुत होती है, लेकिन बाई एंड लार्ज मैं तो ये देखता हूँ कि थोड़ा समझने में ही फ़र्क है। बाकी तीनों इंस्टीट्यूशंस, न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका, संवैधानिक दायरे समझती है और उसके तहत ही काम कर रही है।
सब संविधान की रक्षा के लिए ही है। नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो लेकिन ये जो आपने कहा कि आप कोई पद नहीं लेंगे, ये हमेशा के लिए है या कुछ हमेशा के लिए है?
नहीं, मेरे लिए तो हमेशा के लिए ही है, क्योंकि मैं तो इस मैं तो इस विचार का हूँ और आ, मैं जो मेरे से असहमति रखते हैं उनका भी मैं आदर करता हूँ। मेरे हिसाब से जो सुप्रीम कोर्ट के जज या चीफ जस्टिस रिटायरमेंट के बाद में कोई पद लेना उचित नहीं है।
लेकिन कुछ कानून, हाँ, कुछ कानून है
यह बात अलग है, हाँ उसी पे आ रहा हूँ। ये सबसे ये सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है। अपने यहाँ बहुत कानून हैं जिसमें कि ट्राइब्यूनल्स, कॉरपोरेशन, कमीशंस वगैरह, या तो भारत के मुख्य न्यायाधीश जैसे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है, कई दूसरी कमीशंस हैं जिनमें सुप्रीम कोर्ट जजेस, आपका कंज्यूमर कमीशन है, दूसरे कई कमीशन है, टेट सेट है, कई तरह की ट्राइब्यूनल, कई तरह की कमीशंस जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जज या रिटायर्ड चीफ जस्टिस।
पूर्व जज ही, हाँ,
तो उसके लिए दो सॉल्यूशन हैं। एक तो ये है कि आप इन कानून को ही अमेंड करिए और ये हटाइए, और दूसरा मैंने एक सुझाव दिया है, लिखित में तो नहीं लेकिन सबको जो इस चीज़ से मतलब रखते हैं कि कोई भी जज रिटायर में होता रिटायर होता है उसके तीन महीने पहले आप उसको एक ऑप्शन दीजिए। पहला ऑप्शन ये है कि आप पेंशन लेना चाहते हैं, दूसरा ऑप्शन ये है कि आप फुल सैलरी लेना चाहते हैं। जो जज रिटायरमेंट के बाद में पेंशन लेना चाहते हैं वो अपनी पेंशन ले और जो मर्जी आए करे, लेकिन उनको कोई भी सरकारी पद रिटायरमेंट के बाद में नहीं मिलेगा। जो व्यक्ति, जो जज ये ऑप्शन लेता है कि मैं फुल सैलरी लूंगा, तो एक पैनल रखा जाए और उस जज का उस पैनल में नाम दर्ज कर दिया जाए, और जब कभी कोई वैकेंसी होती है तो भारत के मुख्य न्यायाधीश से सलाह मशवरा करके उस वैकेंसी में उस आप पर्टिकुलर जज को लगा सकते हैं। कोई भी कुछ नहीं कह सकता। आपके पास दस नाम हैं, दस नाम में से आपके पास ऑप्शन है, आप चीफ जस्टिस से बात करिए, हमको इसकी जगह खाली है किसको बनाना, चीफ जस्टिस कहेगा इसके लिए ठीक है, आपको इसकी जगह खाली ये बनाइए। तो ये बहुत वर्केबल सॉल्यूशन है, ये गवर्नमेंट की फाइनेंसेस पे बर्डन नहीं करता है। और इसको अगर गहराई से सोचा जाए तो ये सारा जो आज जो अपन बात कर रहे हैं कि भी रिटायरमेंट के बाद में किसी को पद लेना या नहीं लेना चाहिए, इसमें किसी तरह का कोई किसी को माने ऐतराज भी नहीं होगा।
ये कुछ लोग ये भी मानते हैं कि जो जज के रिटायरमेंट के समय जो भी वेतन है वो पूरी ज़िंदगी उनको मिलती रहे, लेकिन उनको पद नहीं दिए जाएं। एक ये भी विचार है।
ये है, ये विचार है, ये पिछले
और, और ये जो आप कह रहे थे एन एच आर सी या बाकी है, तो उसमें जो एक्ट है who has been a chief justice और ए जस्टिस, उसकी जगह कर दिया जाए कि who is, आप संख्या हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जजों की इतनी बढ़ा दें कि कुछ लोग कमीशन में भी जा सकते हैं, ट्राइब्यूनल में भी जा सकते हैं।
नहीं, वही एक्चुअली कई ये ये भी एक बहुत अच्छा विचार एंड सुझाव है। आप सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट के लिए तो नहीं कहूँगा क्योंकि इसका स्ट्रक्चर एक डिफरेंट है, उसको हाई कोर्ट्स में आप उसकी स्ट्रेंथ बढ़ाइए। आज जो आपके पास इतनी ट्राइब्यूनल्स हैं उनकी जगह आप विंग्स बनाइए, जैसे कॉमर्शियल विंग, अब कई कई कंट्रीज में तो कॉमर्शियल कोर्ट्स है,
नहीं तो बा, बात कई बार हाई कोर्ट में एक कॉमर्शियल डिवीज़न बने, ये तो बहुत पुराना प्रस्ताव है,
टैक्स कोर्ट्स है। हाँ हाँ, तो फिर वो वो कानून कानून भी मेरे ख्याल से मुझे जहाँ तक ध्यान है तीन चार साल पहले से पार्लियामेंट में पहले बिल भी आया था, पर
लेकिन उसका बहुत विरोध भी है। कहते हैं कि तब तो फिर पूंजीपतियों के लिए एक कानून हो जाए, पूंजीपतियों की जो समस्या है उनके मुकदमे है तुरंत हल हो जाए, आम आदमी का वर्षों लंबित रहे।
नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, आम आदमी को तो पहले ध्यान में रखना होगा। अगर अगर कॉन्स्टिट्यूशन की मंशा पूरी करनी है तो कोई भी चीज़ करनी हो, चाहे न्यायपालिका हो, चाहे कार्यपालिका हो, चाहे विधायिका हो, कॉमन मैन को ही सेंटर में रख के सोचना चाहिए।
लेकिन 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 आप इतना तो मानेंगे, आपका तो बहुत अनुभव है, आम आदमी के लिए तो भारतीय न्यायपालिका है नहीं, कम से कम सुप्रीम कोर्ट तो आम आदमी सोच नहीं सकता है।
अब मैं बिल्कुल
वकीलों की फीस इतनी है कि आम आदमी अन्याय बर्दाश्त कर लेता है, सुप्रीम कोर्ट आ नहीं सकता है। विलंब की समस्या इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है, मैं तो समझ नहीं पाता हूँ कि एसएलपी ऐसे ऐसे मामलों में सरकार की ओर से, आम आदमी की तो बात दूर, सरकार दायर करती है जिसमें कि वकील की फीस उस राशि से बहुत ज़्यादा है, इंश्योरेंस का पच्चीस हज़ार उसके लिए सुप्रीम कोर्ट तक मामला आ रहा है। एक सरकारी कर्मचारी बेचारा वो कैट से जीतता, हाई कोर्ट से जीतता है, सरकार सुप्रीम कोर्ट चली जाती है। मतलब इस तरह के
नहीं, ये आप सही कह रहे हैं, इसीलिए एक्चुअली लिटी, लिटिग लिटिगेशन पॉलिसी गवर्नमेंट की तरफ से होनी चाहिए।
नहीं, उसमें दंड नहीं, उस,
देखिए आज आज हाँ लागू नहीं हो रहा ना।
नहीं बनी भी उस वो लागू नहीं हो रही है।
आज आप देखिए ना, माने across the country high court, supreme court, forty to fifty percent litigation में गवर्नमेंट पार्टी है।
नहीं, तो इसलिए पार्टी है क्योंकि जो अधिकारी उसके लिए जिम्मेदार हैं उन पर कोई कार्रवाई अदालत की ओर से नहीं हो रही है।
अगर आप
नहीं, अदालत थोड़ी करेगा, वो तो कार्रवाई सरकार को करनी होगी कि भाई वो वो उसको उसको आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी होगी।
नहीं, अगर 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 अदालत इस स्ट्रक्चर पास करे कि इस अधिकारी के कारण ये बेवजह अदालत का समय बर्बाद हुआ है और ये योग्य नहीं है किसी पद के लिए और उसकी तनख्वाह से काट करके मुकदमे का खर्च दिया जाए, तो मैं समझता हूँ दो चार
नहीं, कभी-कभी होता है जहाँ पे मामले देरी से दायर होते हैं और किसी ऑफिसर की गलती से होते हैं और कोर्ट की नज़र में ये आ जाता है कि या तो गलती से या जानबूझकर इसको समय पे दायर नहीं किया, तो कई ऑर्डर्स पास होते हैं ऑफिसर पे पेनल्टी के लिए या ऑफिसर से रिकवरी के लिए। ऐसा कि ऐसा होता नहीं है, लेकिन कोर्ट अगर इन मामलों में ही उलझ जाए तो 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 आप ऐसे भी देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा, अंबार लगा हुआ है हमारे यहाँ, क्रिमिनल केसेस तय नहीं होते हैं, सिविल केसेस सालों तक पड़े रहते हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी पड़े रहते हैं।
नहीं, ये तो पांच मामले में करेंगे तो फिर अधिकारी हिम्मत ही नहीं करेगा फिर। देखिए, हर आदमी कहता है कि सुप्रीम कोर्ट अपीलेट कोर्ट नहीं है, लेकिन उसको अपीलेट कोर्ट बना दिया और वो उसको मतलब मतलब उसके एसएलपी स्वीकार भी किए जा रहे हैं।
हाँ, ये तो देखिए, ये ये जा रहे हैं, इसका कारण ये है, देखिए, एक तो जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट सोचता है कि इस व्यक्ति के साथ अन्याय हुआ है, तो अन्याय को तो किसी भी तरह से दुरुस्त करना होगा, और अगर हज़ार में से एक केस में भी ये इंटरफियर हो जाता है तो लोगों के लिए ये विचारधारा बन जाती है कि चलो सुप्रीम कोर्ट चले जाओ भाई, कुछ तो मिलेगा इसमें। और इसी वजह से आप देखिए कि आज सुप्रीम कोर्ट में माने कितनी माने इनफ्लो है, इतने केसेस दायर होते हैं जो कि हाई कोर्ट तक फाइनल हो जाने चाहिए।
नहीं, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, अब सुप्रीम कोर्ट आ रहा है, यानी पांचवा जो है अपील का वो हो गया लेयर। अब ये पांच अपील हो किसी मामले में,
नहीं, बड़ा बड़ा अनफॉर्चुनेट है एक्चुअली। कोई भी मेरे ख्याल से जुरिस्डिक्शन में दो अपील से ज़्यादा तो है ही नहीं, और ज़्यादातर तो फर्स्ट अपील हाई कोर्ट में आ गई तो वो फाइनल हो गया, और सुप्रीम कोर्ट में तो सिर्फ संवैधानिक मामले, संवैधानिक मामला, हाँ, अलग अलग जुरिस्डिक्शंस का, हाँ, वो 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 ही वर्क है सुप्रीम कोर्ट का।
हाँ, या, या, या कानून का कोई पेचीदा मामला हो या दो राज्यों के बीच का मामला है, हाँ।
फेडरल स्ट्रक्चर के लिए वाटर डिस्प्यूट्स है दो राज्यों के बीच में, दो राज्यों या एक राज्य और केंद्र सरकार के बीच में कोई डिस्प्यूट है, ये डिस्प्यूट ही खास तौर से सुप्रीम कोर्ट के लिए, संविधान की क्या व्याख्या है वो के वो मामले सुप्रीम कोर्ट के। बट अब देखिए, इंडिया एक ऐसी जगह है जहाँ पे आप 126 करोड़ की आबादी है, हर तरह की प्रॉब्लम्स हैं, इतने हाई कोर्ट्स हैं, तो एंड 136 इतना लिबरल इंटरप्रेट हो गया है कि वर्चुअली ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं होके एक कोर्ट ऑफ अपील हो गया, आप बिल्कुल सही कह रहे हो। इसके लिए मैंने तो सजेशन भी दिया था, डिस्कशन भी चल रहा है, गहरा विचार करके एक actually intermediary court, court of appeal जैसे ब्रिटेन, नहीं ब्रिटेन में तो नहीं है, हाँ हाई कोर्ट आगे उसका है, साउथ अफ्रीका में बिल्कुल स्ट्रक्चर उस हिसाब से ही बनाया है।
Court of appeal जैसे Britain में है। हाँ। नहीं नहीं, हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बाद एक कोर्ट ऑफ अपील है। एक वहाँ तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अलग है, सुप्रीम कोर्ट अलग है।
हाँ सुप्रीम, हाँ नहीं उसके बीच में उन्होंने कोर्ट ऑफ अपील बना रखी है।
वहाँ तो कुछ दिन विवाद भी चला कि अपेक्स कोर्ट कौन है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, वो झगड़ा बाद में ख़त्म हुआ।
हाँ जर्मनी में आप ताज्जुब करोगे, जर्मनी में पांच सुप्रीम कोर्ट है। Supreme Court for finance, Supreme Court for commerce, Supreme Court for civil, Supreme Court for criminal and Supreme Court for constitution. और उनका स्ट्रक्चर ऐसा है कि सिविल मैटर्स में सुप्रीम कोर्ट जो सिविल मैटर्स का है वो फाइनल है, लेकिन अगर किसी पॉइंट पे दो सुप्रीम कोर्ट, जैसे मान लीजिए एक ऐसा इशू है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ कॉमर्स का भी एक इशू आ गया और सुप्रीम कोर्ट सिविल का भी एक इशू आ गया, तो वो फिर कॉन्स्टिट्यूशन, तो वो स्ट्रक्चर है अलग अलग।
तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में
पर आपको एक मैं बता दूं, देखिए मैं अभी काफ़ी मुख्य न्यायाधीशों से मिला, काफ़ी स्टेट से, तो इंडिया की जुडिशरी के बारे में और ख़ास तौर से सुप्रीम कोर्ट के लिए बहुत आदर है। दो इंस्टीट्यूशंस इंडिया की ऐसी है कि जो बाहर ट्रिमेंडस रिस्पेक्ट रखती है, Supreme Court of India and Election Commission of India. And जिस हिसाब से आज आप आप ताज्जुब करोगे, आ, मैं जब पीटर्सबर्ग गया और मैं मेरे को मौका दिया कि मैं Russian prime minister, Australia, Argentina का मिनिस्टर ऑफ जस्टिस और रेड क्रॉस के executive chairman, we in plenary session we four were speakers. और मैंने जब, चूंकि वो इमीडिएट इलेक्शन के बाद का मौका था, और मेरी स्पीच में जब बताया कि इतनी 126 करोड़ की आबादी में 80 करोड़ से ऊपर हमारे यहाँ एडल्ट फ्रेंचाइज के तौर पे वोटर है, करीबन साठ और पैंसठ करोड़ के बीच लोगों ने एक्चुअली वोट दिया। हालांकि नौ फेजेस में इलेक्शंस हुए, लेकिन जिस दिन काउंटिंग हुई उसके चौबीस घंटे के अंदर सारी पोजीशन क्लियर हो गई। And within seven days of that नई सरकार इतनी स्मूथली ट्रांजिशन ऑफ पावर हो गया। तो माने पीपल वर अमेज्ड। कम से कम तीन साढ़े तीन हजार वर्ल्ड वाइड जो थे वो रिप्रेजेंटेटिव्स एंड डेलीगेट्स थे Mariinsky theatre Saint Petersburg. And माने पच्चीस तीस चीफ जस्टिसेस थे, पच्चीस डिफरेंट कंट्रीज़ के, पच्चीस तीस मिनिस्टर्स ऑफ जस्टिस थे डिफरेंट कंट्रीज़ के, academicians, professors, elections commission, they were simply amazed कि what a country, कि इतनी बड़ी आबादी, 126 करोड़ की आबादी, इतने ज़्यादा मतदाता and free and fair election.
जी जी।
तो क्या मैंने अपना देखिए कितनी अपनी इंस्टीट्यूशंस मजबूत हुई है। आज सुप्रीम कोर्ट, आज पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, माने लोग ताज्जुब करते हैं कि आपने कितना अच्छा एक पब्लिक इंटरेस्ट के मामले में माने सुओ मोटो भी ले सकते हैं, कोई व्यक्ति खुद आ सकता है, अपीयर हो सकता है। माने आप देखिए कोई भी हाईएस्ट कोर्ट नहीं है कि जहां पे पिटिशनर इन पर्सन आ गया, आर्ग्यू करके चला गया। मेरे सामने अभी पाँच सात दिन पहले देखिए एक लेडी एडवोकेट आई छत्तीसगढ़ की, and she when I was just rising, और बोली कि मेरे मुंह में पॉइजन है, सेक्सुअल हैरेसमेंट का अपना फैमिली का।
हम्म हम्म।
इमीडिएटली देखिए एक लेडी एडवोकेट बैठी थी हमारे कोर्ट में, उनको बोले आप एमाइकस भरिए, इनके कागज बनिए, इसके कागज़ देखिए, हमको हेल्प कीजिए, हम कर रख, कल रखेंगे। उसको एक लेडी कांस्टेबल थी, उसको तुरंत डॉक्टर के पास भेजा। हमारी एक डिस्पेंसरी है कोर्ट में, वहाँ से उनको तुरंत फिर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में भेजा गया। आप देखेंगे कहीं ऐसा नहीं होगा। ये तो अपने को सुप्रीम कोर्ट के यूनिक फीचर्स, जस्टिस डिलीवरी के यूनिक, देखिए प्रॉब्लम्स है, I won't justify, and problems बहुत ज़्यादा है एंड उनके सॉल्यूशन हमें चाहिए, और जितना जल्दी हम सॉल्यूशन पाएंगे उतना माने अच्छा पब्लिक को फ़ायदा होगा, डेमोक्रेसी स्ट्रांग होगी। Because I always believe कि डेमोक्रेसी स्ट्रांग होने के लिए तीनों आर्म डेमोक्रेसी के, कॉन्स्टिट्यूशन के, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका मजबूत होनी चाहिए।
मजबूत होना चाहिए।
और लोगों का ये कहना कि अगर ये मजबूत है तो ये एप्रीहेंशन है कि ये गड़बड़ करेंगे, ये मजबूत है तो ये कुछ नहीं है।
नहीं नहीं, वो तो वो तो गलत है।
भाई अपने देखिए बहुत डेमोक्रेसी मैच्योर हो गई है, वाइब्रेंट हो गई है।
हम्म हम्म। मैं एक माफ़ी मांगते हुए मैं एक बात कहना चाहूँगा। ये बात सही है कि न्यायपालिका ने कुछ ऐसे मामलों में हस्तक्षेप किया है जिससे लोकतंत्र को बहुत लाभ हुआ है। भ्रष्टाचार के बड़े बड़े मामले आए, चाहे वो चारा घोटाले से शुरू करके हम टू जी घोटाले, सी डब्ल्यू जी और कोलगेट सब चले जाए, तो ऐसे मामले आते हैं, या चीफ विजिलेंस कमिश्नर की नियुक्ति की बात हो तो लोगों की आस्था बनती है कि न्यायपालिका ने हस्तक्षेप किया जहां बहुत गलत हो रहा था। ये बड़े मामले हैं, लेकिन ऐसे छोटे-छोटे हज़ारों लाखों मामले हैं जिसमें इतना अन्याय होता है और उसकी बात कहीं आती नहीं, अखबारों में नहीं आती है, टीवी चैनल पर नहीं आती है। और जो व्यक्ति खुद अदालत चला गया है उसकी धारणा शायद वो नहीं है जो आप कह रहे हैं।
नहीं, वो सही है, इसका कारण देखिए ना, अब आप देखिए आपने जैसे बात उठाई कि न्याय महंगा बहुत है, ये सही है, वकीलों की फीस बहुत ज़्यादा है, दे, देरी देखिए, देखिए इसमें ये केवल आप अगर ये समझते हैं,
इस पे भी कोई ना कोई कानून तो बने, कुछ तो बने इस पे। अब आप, आप यहाँ तो एक, एक वकील मुझे रिपोर्ट है कि एक दिन का एक करोड़ रुपया ले रहा था। अब ये किस तरह से
हाँ तो ये ये देखिए, ये अगर आप समझते हैं कि इसको कोर्ट दुरुस्त कर दे, वो तो पॉसिबल नहीं है।
ये हमको एक्चुअली
नहीं, अगर ये प्रोफेशन है, ये ये बिजनेस नहीं है। अब तो वकील बेशर्मी से कहते हैं कि मार्केट इकोनॉमी है, जो पे कर सकता है, नहीं तो दूसरे के पास जाए सस्ता में। ये ये आप प्रोफेशन को इस तरह से डिग्रेड नहीं कर सकते हैं।
नहीं नहीं, ठीक बात है ना। देखिए, एडवोकेट्स एक्ट बना हुआ है, बार काउंसिल की डिसिप्लिनरी कमेटीज हैं, लेकिन सवाल ये है कि कौन जाता है वहाँ पे।
नहीं जाएगा भी तो क्या होगा?
नहीं नहीं जाए, ऐसा नहीं, ऐसा देखिए, ऐसा है, आ, हो सकता है आपका विचार मेरे से बिल्कुल अलग हो, लेकिन मैं एक समझ सकता, मैं आपको एक बात बोल सकता हूँ, देर है लेकिन अंधेर नहीं है, व्यवस्थाएं बहुत मजबूत हैं।
अच्छा, चूँकि बहुत सारे सवाल हैं, समय कम बचा है, एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है न्याय न्यायाधीशों की नियुक्ति का। आपने ये कहा है कि अगर जजों के अलावा कोई और नियुक्ति करे तो फिर उससे न्यायपालिका की स्वतंत्रता प्रभावित होगी। ये बात इसलिए समझ में नहीं आती है कि उन्नीस सौ तिरानवे के पहले जो स्थिति थी, जो संविधान सम्मत है, संविधान में प्रा-, प्राविधान है कि ये कार्यपालिका मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श करके करती रही थी और उसमें कहीं कोई समस्या आई नहीं, बल्कि उसमें तो हलफनामा भी सरकार का है कि तीन सौ अठहत्तर नियुक्तियाँ हुई, उसमें सिर्फ सात ऐसी नियुक्तियाँ थी जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के विचार से सरकार सहमत नहीं थी। तो तीन सौ अठहत्तर में सात कोई बड़ा नंबर नहीं है। और कॉलेजियम बनने के बाद से इतने आरोप कॉलेजियम पे लगे हैं कि इसमें बहुत बार्गेनिंग होती है, सौदेबाजी होती है, हर जज अपने उम्मीदवार का समर्थन करता है कि तुम इसका साथ दे दो, हम तुम्हारे कैंडिडेट को ले लेते हैं, कोई उसमें पारदर्शिता नहीं है। लेकिन मुख्य बात है जो कि सेकंड जजेस केस में जस्टिस अहमदी ने रिकॉर्ड किया अपने डिसेंट में कि एक बार जब जज बन जाता है उसको पूरी स्वायत्तता है, पूरी सुरक्षा है। इसलिए जज बनने के बाद आपको क्या परेशानी है? आप कोई आपको अपॉइंटमेंट लॉ मिनिस्टर करे, प्रधानमंत्री करे या चीफ जस्टिस करे, आप जज बन जाते हैं, आप सुरक्षित हैं, क्या दिक्कत है?
नहीं, दिक्कत उसमें कुछ नहीं है। अगर देखिए, जैसे आपने कहा कि अल्टीमेटली कोई सिस्टम हो वो परफेक्ट नहीं है, डिपेंड करता है उस सिस्टम को कौन चला रहा है, उसमें कौन व्यक्ति है, उनकी क्या अप्रोच है। जहाँ तक कॉलेजियम सिस्टम है, ये बिल्कुल सही है, ये कोर्ट के जजमेंट के थ्रू ही आया है, लेकिन
ये कहते हैं तो कहते हैं पूरी तरह से असंवैधानिक है।
नहीं, वो ठीक है, विचार रखते हैं, विचार रखते हैं, उसमें तो मैं कुछ नहीं, और मैं मैं किसी को ये भी नहीं कहता कि ये कॉलेजियम सिस्टम माने ही चलना चाहिए या ये सिस्टम चलना चाहिए। मैं इंग्लैंड गया, इसके लिए बहुत डिस्कस किया वहाँ की जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन के चेयरमैन क्रिस स्टीफन से, उन लोगों का जो है पिछले छः सात साल से जो एक्सपीरियंस है वो उन्होंने बताया। देखिए, पर हर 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 कंट्री का they are satisfied. हालांकि उनका ये कहना है कि इससे सबसे ज़्यादा हमको जो एक अचीवमेंट मिली वो ये है कि पारदर्शिता आई। हालांकि जो बेस्ट टैलेंट है, ऐसा नहीं है कि वो अप्लाई करता है और वो इस सिस्टम के द्वारा
नहीं, यही समस्या यही है कि अगर आप नियुक्ति में सही व्यक्ति को लाते हैं, आपकी सारी समस्या हल हो जाती है। विलंब की समस्या है, वो जवाबदेही की समस्या है, वो सारी जो अभी आरोप लग रहे हैं, जब विलंब हो रहा है, सिर्फ बात होती है कि पॉपुलेशन जो है आबादी में दस लाख की आबादी पर इतने जज हैं, उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण यह है कि आप अच्छे जज लाएं।
नहीं, बिल्कुल सही है। तो मैं तो मैं तो पहले दिन से ही कह रहा हूँ कि आप अगर एक जज अच्छा लाते हैं तो आपकी सारी चीज़ें, जब तक वो जज है वो अच्छा काम करेगा, जल्दी काम करेगा, उसके माने लोगों का फेथ बढ़ेगा।
अब मतलब एक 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 कॉम्पिटेंट कोर्ट और हाँ, अब ऐसे ऐसे जज हैं जिन्होंने ज़िंदगी में एक जजमेंट नहीं लिखा है, सुप्रीम कोर्ट तक आ गए हैं, ऐसे भी जज
नहीं नहीं, ऐसा तो खैर चलिए, अब ये तो अब ये <laughs> इंडिविजुअल्स की बात नहीं करेंगे।
नहीं
चले देखिए, ये ये हो सकता है।
जी,
और अगर मैं कहूँ कि बिल्कुल ही सिलेक्शन, कभी-कभी इतने सिलेक्शन हो सकते हैं, होते हैं तो एक दो गलती हो जाती है, लेकिन चूंकि ये एक कॉमन मैन को पता नहीं है, चूंकि ये एक थोड़ा क्लोज डोर माने डिस्कशन है, लॉयर्स को पता नहीं है, तो वो समझते हैं कि भाई चलो अपने हिसाब से चार आदमी बैठे हैं, पसंद कर लिया। पर ऐसा नहीं है। देखिए आप, आप, आप खुद भी तो देखिए ना सब, अभी जैसे हमने दो लॉयर्स को लिया है, हाँ नहीं आप देखिए ना, तो, तो अब, अब सवाल ये है कि कॉलेजियम सिस्टम से लिया ना हमने, अपने हिसाब से, अपने जिस हिसाब से जिनको कंसल्ट करना चाहिए था उसमें कोई लिखा नहीं है, लेकिन अपने सेटिस्फेक्शन के लिए कि भाई चलो ये मटेरियल है और ये मैंने they will prove good as Supreme Court जजेस, तो वो हुआ।
आपने डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जज, ये तो बहुत बड़ी बात है।
और ऐसा भी नहीं है, मैं ये भी नहीं कहता आज आपका ये मान लीजिए बिल माने इम्प्लीमेंट हो जाता है एंड अच्छे जजेस आते हैं तो ठीक, वर्केबिलिटी डिपेंड करती है, लेकिन माने थोड़ा जो अंदेशा रहता है, देखिए अंदेशा रहता है कि जुडिशरी में आउटसाइडर किसी भी तरह का आने से एक, एक अंदेशा रहता है। ये नहीं है कि मैंने जैसे आपने कहा इंडिपेंडेंस प्रभावित होगी ही नहीं, हो सकती है। तो यहाँ तो मैंने
लेकिन एक ये भी बात है ना कि नियुक्ति कोई भी करे, जैसा मार्कंडेय काटजू ने खुलासा किया हाल में, जस्टिस अशोक कुमार की मतलब नियुक्ति अस्थायी तौर पे हो गई, सारी रिपोर्ट खिलाफ होने के बावजूद सरकार गिरने का डर था तो सरकार ने करवा लिया काम।
अब ये देखिए, अब मुझे कुछ इसका नहीं, मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगा, उस वक्त की बात है। अब जो भी कंसर्न चीफ जस्टिस है और कंसर्न थे उनका
हम्म, आपसे बहुत छोटे में हम उत्तर चाहेंगे, दो प्रश्न और रह गए हैं। एक तो ये है कि जो जवाबदेही वाली बात है, अकाउंटेबिलिटी, करप्शन का है।
अकाउंटेबिलिटी।
अब बहुतों पे आरोप लगे, उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया, इम्पीचमेंट की प्रक्रिया शुरू हुई, उन्होंने एक पर तो इम्पीचमेंट राज्यसभा में पारित भी हो गया तो उन्होंने इस्तीफा दिया।
सरकार में जो लोग काम करते हैं, जिन पर आरोप लगता है, उनको ये स्वतंत्रता नहीं है कि वो इस्तीफा दे दे, वो विजिलेंस का क्लियरेंस होना चाहिए। जज को ये स्वायत्तता और स्वतंत्रता क्यों है कि अगर आरोप लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इस्तीफा दे सकते हैं, उन पर कोई प्रोसिक्यूशन होता नहीं है।
नहीं, देखिए इसके मल्टीपल फैक्टर्स हैं। देखिए, एक तो जज का प्रोटेक्शन भी ज़रूरी है। कोई भी जगह ऐसी नहीं मिलेगी आपको जहाँ पे कि एक मामले में एक पक्ष जिसके खिलाफ फैस
नहीं, लेकिन जब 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 सुप्रीम कोर्ट की कमेटी पाती है कि हाँ इस पर आरोप सही हैं, तब तो ये कहना कि कोई उसमें इंटरेस्टेड बात है
नहीं तो चलता है ना। देखिए ना आप, उसमें ऐसा नहीं है, जहाँ तक ये है कमेटी ने पाया तो मामला पार्लियामेंट में भेजा है ना।
नहीं, लेकिन प्रोसिक्यूशन तो नहीं हुआ ना।
अब, अब वो तो देखिए प्रोसिक्यूशन, ये तो, ये तो लॉ के ऊपर है, ये तो, ये तो आप उस लॉ को थोड़ा इफेक्टिव बनाइए।
नहीं, आप आप कर सकते, वीरा स्वामी में जैसे आपने कह दिया कि बिना चीफ जस्टिस की परमिशन के आप नहीं कर सकते, वैसे कुछ जजमेंट आ सकता है।
हाँ देखिए, अब वो तो अब, अब इंटरप्रिटेशन होते ही हैं। और आ,
अच्छा, अंतिम सवाल, अब आर्बिट्रेशन का काम आप करेंगे कि नहीं?
अभी मैं कुछ नहीं, मैंने एक्चुअली मुझे एक मिनट भी मेरे ऊपर सोचने का नहीं मिला, तो मैं यही अभी मुझे कुछ भी पता नहीं है कि मैं कैसे अपना, बस अभी मैं ये समझता हूँ कि I must enjoy my freedom.
<laughs> सोचने का समय। चलिए ठीक, बहुत धन्यवाद आप इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
Thank you, thank you.